Welcome to my channel. ये देखिए, आज मैं फिर से बहुत प्यारा सा do rang ka design लेकर आई हूँ। इस design को आप बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकते हो। गर्ल्स sweater बनाना चाहते हो, ladies cardigan बनाना चाहते हो, कैप बच्चों की, और यहाँ तक कि आप अगर ladies socks मोजे बनाना चाहते हो तो उसके ऊपर भी इस design को डाल सकते हो। बैक साइड से ऐसा दिखता है ये। तो इसे बनाने के लिए आपने जो फंदे डालने हैं वो आप ओड नंबर में डाल लीजिए। हमने इस हिसाब से सेट करने हैं, थ्री एक स्किप करना है, थ्री हमने बुनने हैं, एक स्किप करना है, इस हिसाब से हमारे ये फंदे रहेंगे। तो मैंने ये ब्लैक और वाइट में बना के देखा था, इसमें भी मुझे बहुत अच्छा लगा है। तो अब मैं आपको जो सिखा रही हूँ ये मैं आपको क्रीम कलर के और रेड कलर के धागे से सिखा रही हूँ। तो ये मैंने धागा बांध गांठ लगा ली है और रॉन्ग साइड से लगाई बुनना शुरू करना है आपने। ये फर्स्ट रो है हमारी design की, इसमें हमने पहला फंदा उल्टा बुनना है, दूसरा फंदा भी उल्टा बुन लेंगे और उसके बाद एक फंदा हमने स्किप करना है। ध्यान रहे ये हमारी रॉन्ग साइड है, रॉन्ग साइड से हमने धागा लगाना है सेकेंडरी कलर, और तीन फंदे अब हमने बुन लेने हैं, फिर एक स्किप करना है। शुरू में आपने दो फंदे बुनने हैं, एक स्लिप करना है, फिर तीन, फिर एक स्लिप करना है, फिर तीन हमने उल्टे बुनने हैं। बॉर्डर बुन लीजिए, आपका जो भी प्रोजेक्ट रहेगा उस हिसाब से आप फंदे डाल के बॉर्डर बुन लीजिए। उसके बाद साथ ही फिर इस design को शुरू कर दीजिए रॉन्ग साइड से। और लास्ट में भी हमारे दो फंदे रेड कलर के आ गए हैं, शुरू में भी दो और लास्ट में भी। तो अब ये हमारी राइट साइड है। राइट साइड में क्या करना है, हमने दोनों तरफ से उल्टा उल्टा ही बुनना है। राइट साइड में भी हमने जो फंदे हमने उस तरफ से उल्टे बुने थे इस तरफ से भी उल्टे बुनेंगे और जो स्लिप किया था इसे स्लिप कर लेंगे, लेकिन धागा हम पीछे ले जाएंगे, फिर हम आ, आगे ले आएंगे स्लिप करने के बाद, फिर तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे, स्लिप कर लेंगे और उसके बाद फिर से धागा अपनी तरफ ले आएंगे। तीन फंदे हमने उल्टे बुन लिए, धागा हम पीछे ले गए और स्लिप कर लेंगे, धागा अपनी तरफ ले आएंगे, फिर दो फंदे उल्टे बुन लेंगे। दो सिलाइयाँ हमारी इससे बनेंगी और दो सिलाइयाँ हमारी ये जो हमारा प्राइमरी कलर है इससे बनेगी। अब हमने क्या करना है, ये देखिए, अब इससे बुनना है। ये रॉन्ग साइड है, थर्ड रो है ये हमारी, इसे भी बुन लेंगे और जो स्लिप किया था दो बार फंदा इसे भी बुन लेंगे। अब ये ये जो तीन फंदे हैं हमारे, इनमें से हमने बीच वाले फंदे को अब स्लिप करना है। तो हमारे ये किनारे पे अब चार फंदे आगे जो हमने बुने हैं इसे स्लिप करेंगे, तीन फंदे बीच में हमारे वो तीन ही रहेंगे, किनारे पे हमारा चेंज हो गया है। तीन फंदों में से बीच वाला स्लिप कर लेंगे, धागा हमारी तरफ ही रहेगा। ये रॉन्ग साइड है तो इसमें धागा उस तरफ करने की ज़रूरत नहीं है।
बीच वाला फंदा फिर स्लिप कर लेंगे, आगे के तीन फंदे उल्टे बुन देंगे और लास्ट वाला फंदा भी क्रीम रंग के धागे से उल्टा ही बुना जाएगा। ये हमारी फोर्थ रो है। फोर्थ रो भी हमने इसी फर्स्ट जो हमारा कलर है इसी से बुना, बुनना है। और पहला फंदा चाहे स्लिप कर लीजिए चाहे बुन लीजिए, मैंने बुन लिया है, ये दोनों ही सही होता है। चार फंदे जो हमने उल्टे बुने थे उस तरफ से, इस तरफ से भी उल्टे बुन लेंगे। अब धागा हम बैक साइड ले जाएंगे और इस फंदे को जो स्लिप किया था इसे स्लिप कर लेंगे। फिर से धागा हम अपनी तरफ ले आएंगे, तीन फंदे उल्टे बुन देंगे। धागा पीछे ले जाएंगे, स्लिप किया हुआ फंदे को स्लिप कर लेंगे, धागा अपनी तरफ ले आएंगे फिर से और उल्टा बुन देंगे। बस उल्टा बुनते हुए ही हमने इस design को ऊपर तक कंप्लीट करना है। लास्ट के चार फंदे फिर से हमारे उल्टे आ जाएंगे। बस यही design है, इतना सा ही design है। अब फिर से आपने ये देखिए, दो सिलाइयाँ हमारी इस design से कंप्लीट हो गई हैं, दो हमारी ये रेड कलर से। अब आपने फिर से रेड कलर से बुनना है। रेड कलर का जैसे मैंने फर्स्ट रो में बताया ही था आपको, एक बार फिर से बता देती हूँ। दो फंदे रेड कलर से बुन लेंगे और जो ये बीच वाला फंदा है इसे अब हम स्लिप कर लेंगे। और ये जो फंदा है इससे इधर वाला और इस तरफ वाला, इन दोनों तीनों फंदों को उल्टा ही रेड कलर से बुन देंगे। अगला फंदा स्लिप कर देंगे। बस वही सेम रिपीट करते जाना है जैसे फर्स्ट रो से हमने किया ही था। ये फर्स्ट रो वाली रो ही है जो फिर से मैं डाल के बता रही हूँ आपको, ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो ये क्रीम और रेड में भी बहुत सुंदर लग रहा है ये design. अब फिर से इस फंदे को स्लिप कर देंगे, लास्ट के दो फंदे उल्टे बुन देंगे। और नेक्स्ट रो फिर वही करना है आपने, दो फंदे उल्टे बुन लेने हैं, लेकिन अब स्लिप करना है तो धागा पीछे ले जाना है, फिर इसे स्लिप करना है, फिर से धागा हम अपनी तरफ ला के तीन फंदों को उल्टा बनेंगे, धागा फिर पीछे ले जाएंगे, इस फंदे को स्लिप करेंगे, धागा वापस से इस तरफ लेके आएंगे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। बस ऐसे ही रिपीट करते जाना है। और उसकी दो सिलाइयों के बाद फिर हमारी क्रीम कलर की शुरू होगी, तो क्रीम कलर में यही हमारी चार सिलाइयाँ, चार फंदे जो हमने क्रीम कलर से उल्टे बुने थे, फिर रेड का स्लिप किया था, तो ऐसे अपने इसे कंप्लीट करना है। तो ये दोनों कलर में ही बहुत सुंदर लग रहा है ये design. तो आपकी चॉइस है, आप ब्लैक और वाइट में बनाना चाहते हो या फिर ये क्रीम और रेड में, कोई भी कलर लगा लीजिए, आपकी चॉइस है, आपको जो कलर अच्छे लगते हैं तो आप उनसे बना सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरा आज का वीडियो ये पसंद आया होगा, design आपको अच्छा लगा है, मेरे समझाने का तरीका आपको अच्छा लगता है, आपको समझ भी आता है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें। और आपकी जो भी इच्छा होगी, आप नहीं समझ आ रहा है तो आपका कोई क्वेश्चन होगा तो आप मुझसे पूछ सकते हो। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो thank you.